हेलो एवरीबॉडी, आज के इस video में हम लोग एक पक्षीय डिक्री को अपास्त करने के संबंध में समझने का प्रयास करेंगे। तो इस पर हम लोग आगे बढ़ें, इससे पहले हम लोग एक्सपार्टी डिक्री का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। एक्सपार्टी डिक्री का अर्थ यह है कि प्रतिवादी के विरुद्ध वादी के पक्ष में वादी के दलील और सबूतों को सुनने के बाद जो डिक्री पारित की जाए उसे एक्सपार्टी डिक्री कहते हैं। इसमें ये डिक्री पारित करने के पूर्व प्रतिवादी के विरुद्ध प्रतिवादी की उपस्थिति के लिए प्रतिवादी को सम्मन भेजा जाता है और जब प्रतिवादी उपस्थित नहीं हो और उसके विरुद्ध डिक्लेरे सर्विस की तामिला की डिक्लेरेशन मान लें, उसके बाद एक्सपार्टी हियरिंग होता है और तब एक्सपार्टी डिक्री पारित होती है। तो ये एक्सपार्टी डिक्री का अर्थ रहा। अब सवाल होता है कि एक्सपार्टी डिक्री अपास्त करने के लिए किस न्यायालय में आवेदन दिया जाए। तो एक्सपार्टी डिक्री को अपास्त करने के लिए उसी न्यायालय में आवेदन दिया जाए जिस न्यायालय द्वारा एक्सपार्टी डिक्री पारित की गई है। अब इसके ग्राउंड्स क्या हैं? तो इसके दो ग्राउंड्स हैं और दोनों में से कोई भी एक ग्राउंड यदि प्रतिवादी प्रमाण साबित कर देता है तो एक्सपार्टी डिक्री जो उसके विरुद्ध पारित हुई है उसको अपास्त कर दी जाएगी। पहला ग्राउंड यह है कि समन्स प्रतिवादी पर सही तरीके से ड्यूली सर्व नहीं किया गया। दूसरा कि जिस समय वाद की सुनवाई के लिए वाद की पुकार की गई उस समय प्रतिवादी उपस्थित होने से किसी सफिशिएंट कॉज के कारण उपस्थित नहीं हो सका। इन दोनों ग्राउंड्स में से किसी भी एक ग्राउंड को यदि प्रतिवादी साबित कर दे तो उसके विरुद्ध जो एक्सपार्टी डिक्री पारित हुई है, जो एक पक्षीय डिक्री पारित हुई है, उसको न्यायालय अपास्त करने के आदेश पारित करेगी।
लेकिन इस आदेश, ऐसा आदेश यानी एक पक्षीय डिक्री को आपस अपास्त करने वाले आदेश को पारित करते समय न्यायालय कुछ निश्चित टर्म्स पर ही अपास्त करेगी, जैसे कॉस्ट, जैसे प्रतिवादी को कितना कॉस्ट जमा करना होगा न्यायालय में, इसके संबंध में भी न्यायालय टर्म्स लगा सकती है या न्यायालय कोई अन्य टर्म्स भी लगा सकती है जैसा न्यायालय उचित समझे। और ऐसा करने के बाद वाद की सुनवाई के लिए एक दिन तय करेगी। लेकिन एक्सपार्टी डिक्री अपास्त करने के आवेदन से संबंधित जो प्रावधान आदेश नौ नियम तेरह के तहत है, उसमें एक एक्सप्लेनेशन है, जिसके अनुसार एक्सपार्टी डिक्री अपास्त करने के लिए आवेदन इस प्रावधान के तहत नहीं दिया जाएगा, जहां कि उस एक पक्षीय डिक्री के विरुद्ध अपील दाखिल की गई है और वह अपील का, उस अपील का निस्तारण हो चुका है और निस्तारण का ग्राउंड अपील की वापसी नहीं है, किसी अन्य ग्राउंड पर उस अपील का निस्तारण किया गया है। तो ऐसी परिस्थिति में एक पक्षीय डिक्री को अपास्त करने के लिए नौ रूल तेरह के तहत आवेदन न्यायालय में ग्राह्य नहीं होगा। अब इसको कितने दिनों के अंदर दाखिल करना है? तो एक पक्षीय डिक्री पारित होने की तिथि से एक माह के अंदर यह आवेदन दिया जाना है, या जहां प्रतिवादी उपस्थित नहीं हुआ हो, उस पर सम्मन तामील नहीं हुआ हो, वैसी अवस्था में एक पक, एक पक्षीय डिक्री की जानकारी के तिथि से एक माह के अंदर वह ऐसा आवेदन दे सकता है। यदि उसके बाद भी, यानी एक माह के समय व्यतीत हो जाने के बाद भी यदि वह आवेदन नहीं दे सका तो इंडियन limitation act उन्नीस सौ तिरसठ की धारा पाँच के तहत वह एक आवेदन देगा, जिसमें वह इस एप्लीकेशन को दाखिल करने में हुई देरी के लिए क्या सफिशिएंट कॉज था उसकी व्याख्या करते हुए एक आवेदन देगा और उस आवेदन के जरिए न्यायालय से यह प्रार्थना करेगा कि इस आवेदन को पार, इस आवेदन को दाखिल करने में हुए देरी को कंडोन करें। तब न्यायालय यदि पाती है कि हाँ, यदि जब सफिशिएंट कॉज है कंडोन करने के लिए, तो न्यायालय उसको कंडोन करके आगे सुनेगी। इसके अलावा एक और तरीका प्रतिवादी के पास उपलब्ध है कि वह cpc की धारा छियानवे की उपधारा दो के तहत अपील दाखिल करे।
और उसमें तो अपील जो किया जाएगा वो डिस्ट्रिक्ट जज के न्यायालय में दाखिल किया जाएगा और नौ रूल तेरह का जो आवेदन दिया जाएगा वह उसी न्यायालय में दिया जाएगा जिस न्यायालय द्वारा वह एक पक्षीय डिक्री पारित की गई है। तो यह फ्रेंड्स आज का मेरा एक प्रयास था एक पक्षीय डिक्री को अपास्त करने के तरीकों पर, तरीकों को समझने के बारे में। इसमें यदि आपका कोई सवाल हो, कोई जिज्ञासा हो तो कमेंट्स बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।